हाँ जी प्यारे बच्चो कैसे हैं हम अभी तक क्या कर रहे थे कुछ definition हमने कर लिया था और definition हमने कितना cover किया था definition में हमने देख लिया था एक तो capital देख लिया था capital के बाद drawing देख लिया था drawing के बाद हमने देखा था आपका purchase, purchase return, sales, sales return, debtor, creditor, bills payable, bill receivable, outstanding expense, prepaid expense, bed debts, solvent, insolvent ये सारी चीज़े हमने देख लिया है last class में अब आज का एक concept हम आगे और इसी concept को आगे लेके चलते हैं सब आपने note अच्छे से किया था ना, बिल्कुल साफ साफ note करना है क्योंकि जो आपने note किया मैंने कहा था कि वो आपका है, ये तो मैं कर रहा हूँ आप जब इसको देख के copy करेंगे, note करेंगे तो वो आपके register में आपकी property है, ये मेरी property है advance income, advance income होता क्या है, एक example देखो, मान लो Mr. Ram Mr. Ram एक दुकानदार है, ठीक है ना बच्चे, एक दुकानदार है, इसका दोस Mr. Mohan दोस्त मैंने बोल दिया, customer है ये, ये आता है इसके पास, कि सर मुझे accounts की book चाहिए, जवाब में राम ने बोला, आप एक काम करो, मुझे पैसे advance में दे जाओ, मैं साम तक market से मंगवा दूआ, ये इसको 500 रुपे advance में दे गया, आप मुझे जवाब देना, क्या इसने इसको books दे दिया, नहीं दिया भी book इसको, तो ये जो income receive किया है ना इसने, है तो वैसे income अगर book दे दे तो normal sale हो जाता, लेकिन अभी ये sale भी नहीं है, इसने इससे एक advance receive किया है, advance, तो अगर मालो शाम तक Mr. Ram book नहीं दे पाता, तो इसको इसके पैसे return करने पढ़ेंगे नहीं होता है, जो की income कमाने से पहले receive कर लिया जाए, उसको advance income कहते हैं, और ये वापस करना पढ़ भी सकता है, तो बताओ मेरे लिए SATA liability, वापस करना पढ़ सकता है, तो कर जाए, तो liability, तो ये क्या होगा हमारा, liabilities, कुछ-कुछ words है, दो-दो second के, दो-दो minute के words है, वो आपने देखना हैं, और उसके उपर हमें क्या करना है, फिर आगे काम करना है, इसको एक बार note करिए, फिर एक और definition हम देखेंगे, फटा-फट से note करिए आप, note करिए, कर लिया, note, चलिए, नेक्स कॉंसेप्ट पर चलते हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक, ओवर, आप मुझे बताईए, बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है, हिंदी में, क्या आप सबने सुना है, बैंक ओवरड्राफ्ट, कॉमर्स के जितने भी स्टूडेंट है, जो कॉमर्स के बच्चे हैं, तो उन्होंने तो सुना होगा, बैंक ओवरड्राफ्ट, लेकिन जो non commerce हैं उन्होंने bank overdraft सुना होगा लेकिन actuality होता क्या है बस उन्हें पता है कि bank overdraft है लग बग तो हम bank overdraft भी समझेंगे क्या है एक example लेके समझते हैं देखो जब मैं example देता हूँ तो सायद आपको बस देने का purpose यही है नहीं तो ये सारी चीज़े तो मैं ऐसा कर सकता हूँ आपको के लिख दू और इसका के हिंदी लिख दू जो लो याद रख लो तो इतनी सारी चीज़े याद रखना possible नहीं होता कुछ examples हैं कुछ चीज़े ऐसी हैं जो हमारे life में क्या रहती है याद रह जाती है लास्ट तक और क्या पता वो चीज़े याद रह जार वो आपको one marks दिला दे तो bank over draft देखे क्या होता है अब आप से मैं बात करता हूँ suppose करो Tata Tata Company सबने नाम सुना है Tata Company का आप बताईए इसका honor कौन है आप सभी को पता इसका honor है रतन टाटा रतन टाटा पता है आपको आप से question पूछा भी जा सकता है general knowledge में भी कि इसके founder honor तो नहीं है खेरिये honor है रतन टाटा अब रतन टाटा की मैं अगर सक्सियत की बात करूँ तो इसकी reputation market में बहुत अच्छी है या बेकार है इसकी reputation बताईए रतन टाटा इसकी reputation market में अच्छी है और ये main income उद्देश से पैसे कमाना नहीं होता बहुत सारे trusty बगरा भी है तो जो रतन टाटा है main trusty वगरे के साथ भी काम करते हैं इनका Tata trust के नाम से भी है तो उस बात को खैर छोड़ते हैं हम Tata की बात करते हैं जो bank था वो था हमारा suppose करो SBI bank तो आपको bank का अगर मैं हिसाब किताब बताओ तो bank वालों का main income का source क्या होता है bank का main income का source क्या होता है अब तो bank में SBI वालों ने minimum balance भी हड़ा दिया है तो जो हम जमा करते हैं उससे नहीं है जो loan देते हैं तो जो bank वाले loan देते हैं और हर branch की अपनी responsibility होती है कि इसके जो branch manager होगा इसका जो general manager होगा उनकी responsibility क्या होती है कि वो जादा से जादा loan and advance दे और ऐसा नहीं कि किसी को भी दे दे, secure terms में दे तो यह देखो हमने एक SBI बनाया और यह SBI bank है State Bank of India तो इसका जो branch manager है इसकी responsibility और इसका यह salary इन सब को भी commission मिलता है तो depend पता है किस पे करता है कितने advances देता है माल लेते हैं कि return, tata और SBI के बीच में deal चल रहा है रतन, tata को अपना business setup किया हुआ है तो जो इसने account खुलवाया है SBI में, bank के अंदर तो वो account पता है कौन सा होगा, वो होगा current account current account, sir यह current account क्या होता है देखो account बहुत तरीके के होते है saving account, तो business man जो open करवाते हैं वो current account तो saving account और current account की क्या खास बात है saving account में आप दिन भर में या महीने में कुछ transaction कर सकते हैं उसके बाद करोगे तो charges लगेंगे current account में आप दिन भर में 100 बार पैसे जमा करो निकालो कोई charges नहीं लगने वाला तो यही फरक है इसके कुछ अलग से charges भी लिए जाते हैं यह हमारा current account है अब Tata का business है तो Tata का मुझे एक बात बताओ कि क्या ये उधार माल खरीदता होगा बिलकुल इसके भी बहुत सारे उधार माल खरीदने को क्या बोलते हैं याद करो creditor बोलते हैं करा था ना last class में खरीदना इसके बहुत सारे creditor होगे यानि इसका कुछ कोई ना कोई तो creditor होगा जिसको पैसे देने होगे पैसा इसे देना होगा होगा ठीक है याद रखना है creditor पैसा देना होता है और इसके बहुत सारे debtor भी होगे जिसको उधार माल बेचा होगा बिलकुल सारे debtor भी होगा पैसा डेटर से क्या होता है बताइए कुछ बोल रहे हैं कुछ बोली नहीं रहे अरे बोलिए आप जब तक participate नहीं करिएगा कुछ नहीं फाइदा पैसा लेना होता है इसमें तो डेटर भी एक creditor जो इसका account है current account इसके अंदर बहुत कई बार करोड़ों रुपए तो आ जाते हैं और कई बार करोड़ों रुपए निकल जाते हैं तो इसके account में deposit भी होता है विट्रॉन भी होता है तो कई time पे ऐसा भी time आता होगा कि मानलो इसके account में 200 करोड़ रुपए है किसी creditor से इसने 200 करोड़ का उधार लिया था उसी creditor को ये क्या करें फटाफट से payment कर दे तो 200 करोड़ निकल गया तो इसके account का balance का जीरो हो सकता है बिलकुल हो सकता है एक second के लिए जीरो हुआ जीरो तो हो सकता है ना बिलकुल क्योंकि account से पैसे जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं यही तो चलता रहता है इसका एक driver है driver driver Mr. Ramu sir हर बार Ramu नाम क्यों लेते हुआ क्या करें कि आसान नाम यही याद आता है मुझे Mr. Ramu driver है इसने बोला रतन टाटा से जो टाटा है उससे बोला sir मुझे थोड़ी से ना पैसे दे दो salary डियू हो गए हैं मैं बहुत आपका driver हूँ आपके साथ ही रहता हूँ थोड़ा सा मुझे advance salary दे दिया जाए रतन टाटा पैसे लेके नहीं था पास मैं इसने बोला चलो हाँ यार दे देता हूँ देने के बाद इसने क्या करा एक काम करो यार रामू मैं आपको cash नहीं देता एक काम करो आपको मैं check दे देता हूँ रामू ने बोला ठीक है साहब आप check दे दे मुझे रतन टाटर ने एक चेक दे दिया और इसको 5000 रुपे सेलरी दिये 5000 रुपे का रतन टाटर ने और इसके उपर साइन वगरा कर दिया अब रामू इस चेक को लेके जाता है बैंक में बैंक में लंबी लंबी लाइने लगी है ये रहा काउंटर बैंक में लंबी लाइने लगी है रामू बिचारा लगा हुआ है रतन टाटा ने फोन किया रहे कहा रहे रामू बोला लाइन में लगा हूँ सर पैसे जैसे ही रामू इसके काउंटर पे पहुँचा वैसे ही यहां का जो कैसियर बैठा होगा जो कैसियर बैठा होगा उस कैसियर ने चेक पे अकाउंट डंबर लिखा होता है वो डाला, डालते ही देखा उसने इसमें 0 बैलेंस है क्योंकि 0 हो गया था ना, जैसे ही यह पहुँचा उसी टाइम इसके अकाउंट से 500 करोट रुपे निकल गया और इसका अकाउंट का बैलेंस 0 हो गया और इस कैसियर ने बोला सर, इसमें से 5000 नहीं निकल सकते इस अकाउंट से इस अकाउंट पे बैलेंस 0 है ड्राइवर ने बोला सही से चेक करो, देखो, रतन टाटर जी ने भेजा है मुझे, आप जानते होंगे आपके पास तो सालों से काम कर रहा है मैनेजर ने बोला, देखो मुझे अपनी नौकरी प्यारी है रतन टाटर ने बेजा हो, चाहे परधान मंतरी ने बेजा हो, जब बैलेंस 0 है तो मैं पैसे 1 रुपी अभी ने दूँगा ये लोग चेक वापस ले जाओ भाई, इसका थोड़ा सा इंसल्ट हुआ, ये बिचार इतने दिर तक खड़ा हुआ और ये वापस आ गया वापस आने के वादे रतन टाटर मन में सोस्ता सोस्ता रस्ते में आया, जब ये वापस आ रहा है तो पता ही क्या सोच रहा होगा बड़े पैसे वाले लोग बनते हैं इससे अच्छा तो मैं ही हूँ मेरे अकाउंट में पैसे नहीं है तो मैं चेक तो नहीं देता, ये आ रहा है सोस्ता सोस्ता, सोस्ता सोस्ता आ रहा है, कि बड़े पैसे वाले लोग बनते हैं ये अकाउंट में पैसा है नहीं और ये सब काम करते हैं इसका दोस्त मिल गया इसको भी इसने बोल दिया अरे टाटा वाटा कुछ नहीं होता रतन टाटा नाम का है पांच हाजार रुपे तो account में है नहीं रतन टाटा बनने चले ये ये बनेंगे टाटा कुछ काम का नहीं है इसके दोसने बोला अच्छा इसके दोसने और बताएं तो ये बाते बताओ कितनी तेजी से फैलेगी क्या हुआ डाउन ही आप बिलकुल डाउन हो जाएगा कहीं ने कहीं बेजज़ती हुई और बेज़ती का कारण कौन था बैंक रतन टाटा गया बैंक के पास SBI के पास और इसके मैनेजर से बोलता है भाई देखो तुम्हारे बैंक से मेरा हजारो करोड रुपे का लोन चलता है और आपने पाँच हजार रुपे का विस्वास नहीं कि आप पैसे देही देते तो क्या होता मैनेजर नहीं बोला असल ऐसी बात है कि हम रूल के खिलाप नहीं जा सकते यह तो रूल है ही नहीं बोला भाई तुम्हे रूल अपना प्यारा है मेरा आकाउंट बंद करो यह लो पैसे हम किसी और में जा रहे हैं तो बैंक ने इसको अगर पाँच हजार करोड रुपए दस हजार करोड रुपए लोन दे रखा है और एक परसंट भी ब्याज लेते हैं तो एक परसंट के ब्याज में भी तो अगर एक परसंट भी ब्याज लेता है तो एक परसंट के ब्याज में भी अगर देखा जाए तो हजार करोड का एक परसंट कितना होगा कितना होगा बताओ सौ करोड का एक परसंट हजार करोड का एक परसंट दस करोड दस करोड रुपे इसके क्या बनेंगे ब्याज उस दस करोड की इसकी इंकम है हर महिने की और पांच हजार के चक्कर में एक क्लाइंट चला जाएगा इसका मैनेजर घबरा गया मैनेजर बोड़ता है सर सर टाटा जी आप ऐसा क्यूं कहते हो ऐसा क्यूं कर रहे हो उसने बोला देखो तुम्हारी वजह से मेरी मार्केट में बदनामी हुए मेरे स्चियर्स के प्राइज नीचे आगए मेरी मार्केट में थूथू हो रही है आपके मेरे ड्राइवर के सामने में मुझ दिखाने लाइक नहीं रहा इस सिचुएशन में रतन टाटा कहता है कि भाई मेरा अकाउंट बंद करो मेनेजर ने बोला सर मार्फित हो मैं आपके लिए कुछ करता हूँ मेनेजर ने बोला देखो मेनेजर आगे ये मेनेजर है और ये रतन टाटा दोनों one to one one to one बात कर रहे हैं आपके लिए हमें एक फैसलिटी लेके आए हैं सिर्फ आपके लिए है आपके अकाउंट में अगर जीरो बैलेंस भी होगा न तो हम अपने सिस्टम में एक ऐसा इन्फरमिशन डाल देते हैं कि आपके पैसे निकल जाएंगे रतर ने टाटा बोला तो यही तो निकालना था अगर वो निकल जाता तो उसको पता ही नहीं चलता और इतनी बेज़ज़ती भी नहीं होती तो बोला कि सर ऐसा करो आप मेरे कम आप क्या करने जा रहे हैं इसने बोला कि जो कैसेर जो 50 करोड देगा आपकी बनामी नहीं नहीं उने देगा लेखन सर 50 करोड रुपे जिरो के बाद आप निकल रहे तो उसका बियाज लूँगा मैं बियाज लूँगा मैं और ये 50 करोड रुपे आपके ओ देने पड Awesome बोला देने क्या पढ़ेंगे जैसे ही अगार याहाँट मेराया काट ले ना भई तू ban left तो बोला तो उन्हों ठीक है बोला बयाज भला इतनी ब्याज देते हैं अनकुला नहीं और तुम्म बियाज तो माइनस में चला गया बैलनस तो अगर इसका बैलनस टाटा को बैंग वाले को पैसे देने हैं नहीं देने भइam जो माइनस में निकाले देने हैं तो इस Os Hans City को जी शिरो के बाद जब आपके अंड के बैलन सने में हो जाता है इस मेक तो है यह ज्यादा ओवर निकाल लेना इस facility को बोलते हैं bank overdraft यानि बैंक से पैसे जादा निकाल लेना तो अब बताओ अगर bank overdraft रतन टाटा करता है तो इसके उपर करजा है liability है या asset है सच-सच बताना क्या बताओ अगर यह bank overdraft करता है इसको तो पैसे बाद में देने पड़ेंगे हाँ बेटे देने पड़ेंगे तो यह तो हो गया हमारा liability लाइबलिटी हो गया यह तो ओ हो इतनी छोटी सी बात अब समझ में आए के bank overdraft क्या होता है हान जी जब हमारे account में balance नहीं होते तब हमारे account से पैसे निकाले जा सकते हैं उसे बोलते हैं bank over draft की facility बाद में उसको हमें वापस कर दिया जाता है हमारे दुआरा तो bank over draft हर किसी को नहीं मिलेगा यह सिर्फ reputated person को मिलता है जिसका वहाँ पर account है किस भी हाँ पर दिया जाता है वहाँ के stock उनका reputation entry बगरा देखके bank over draft की facility दी जाती है तो समझ में आया बच्चे आपको bank over draft तो आप फटा फटे से एक बार bank over draft की definition को नोट करो मैं read भी कर देता हूँ bank over draft की definition को और advance income अभी लिखा था ना नहीं read किया कर देते हैं देखो income receive in advance क्या कहता है sometime an amount is received during a year कभी कभी हम कुछ पैसा receive कर लेते हैं during the year in respect of income income के respect में that relate to next year जो कि relate किस से करता है next year से यानि अगले साल मिलना था लेकिन मैंने receive अभी कर लिया called as a income receive in advance या unearned income भी बोलते हैं जिस पैसे को नहीं कमाये गया यह तो last definition था bank overdraft note करिए आप अगर आपको notes मिल गया है तो note में से देखके copy कर सकते हैं आप समझी underline करिए लेकिन notes नहीं मिला तो वो लिख भी ले bank overdraft क्या होता है bank overdraft is a drawing drawing का मतलब निकालना out of bank account bank overdraft drawing है out of bank account निकाला जाता है more than what have been deposit in it more than ज्यादा निकाला जाएगा has been deposit in जितना उसने जमा किया है उससे कहीं जादा निकाला जाता है उसको क्या बोलते है bank overdraft समझ में आया आपको बात चलिए फटा-फट से आप एक बार ये note करिए फिर हम अगले और definition देखेंगे आज बड़े ही interesting definition करेंगे आज तो मज़ा आने वाला है आज तो बहुत सारी नई चीजे सीखने वाले हैं तो फटा-फट से आप इसको एक बार note करिए कर लिया note चलिए कुछ और words देखते हैं इसे मिटा देते हैं एक एक करके सीखेंगे आराम से कोई जल्दी नहीं है आप बस एकदम मन से देखना है मन से समझना है ऐसा कोई कुश्चन नहीं है जो कि आपके एक्जाम में रह जाएंगे अकाउंट से रिलेट बस विश्वास रखना है खुद पर कि हम जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं अब एक और पाइंट देखें डिसकस करते हैं अब हम बात करेंगे revenue कि revenue की बात करते हैं revenue ठीक है revenue क्या होता है revenue का मतलब होता है आपका आए ठीक है ध्यान से समझना क्योंकि छोटी-छोटी चीजे हैं जिस पे आपका definition भी change हो जाएगा और मतलब भी change हो जाएगा देखो revenue क्या होता है जैसे मिस्टर राम है मिस्टर राम मिस्टर राम ने क्या करा सेल्स किया इसके बिजनस है और बिजनस में काफ़ी सारी चीजें आती हैं इसका ये सेल करता है सेल करा मोहन को मोहन को सेल किया इतने इसको 5000 रुपए दिये चलो अच्छी बात है सोहन सोहन से इसको rent मिला इसने 2000 रुपए दिये और अच्छी बात है टीना टीना से commission receive किया ये rent है बेटे और rent के बाद अगर मैं बात करूँ मोहन से तो ये है हमारा सेल सेल तो लिख दिया चलो टीना से commission मिला commission मिला 1000 रुपए राम ने कहीं shares में पैसे invest किये वे हैं shares में invest किये वे है share market में और यहां से जब share market से profit होता उसको dividend बोलते है dividend मिला 2000 रुपए total पैसा कितना मिला इसे total पांच, दो साथ और एक आठ और दो दस दस हजार ये जो दस हजार है हम हमारा इस पूरे दस हजार को हम किस नाम से जानेंगे revenue के नाम से जानेंगे पूरे दस हजार को तो revenue देखो बड़ा ही आसान है revenue क्या होता है जब कभी भी कोई businessman जब अपने पास receive करता है चाहे sales से receive करे चाहे interest से receive करे चाहे commission से receive करे चाहे rent से receive करे इसको किस नाम से जानते हम revenue के नाम से हम जानते हैं तो revenue का मतलब होता है हमारा कि हम क्या receive कर रहे हैं revenue जैसे revenue में क्या हो सकता है interest, sales ये सारी चीज़े, receive, मैं profit की बात नहीं कर रहा है, मैं revenue की बात कर रहा हूँ, अभी दो तिन example लोगा तो बहुत clear होगा कि अच्छा इस पार्ट को revenue बोलते हैं, एक बार मैं revenue की definition अगर मैं अधर तर्म revenue refers to the amount charged for the goods, sold or service rendered, जो हमने समान, चार्ज किया आप से, जो समान बेचा, उसके बदले जो आपने दिया, जो service आपको दिया, उसके बदले जो आपने दिया, permitting other to use enterprises, resource, yield, interest, royalty, dividend, for example, sale, commission, earned, interest, earned, royalty, earned, dividend, earned, इन सबको जब हम receive करेंगे, तो इसको simple क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे revenue के नाम से, तो revenue का मतलब होते हैं, आए, तो एक बार इसको note करिए, और अपने language में जैसे मैं समझाता जाता हूँ न, तो कई बार अपने language में लिखना है कि revenue का मतलब ठीक क्या है, ठीक है, चलिए फटा-फट से आप revenue note करिए, इसके बाद हम अगले point को देखते हैं, एक बार revenue note करिए, आप जल्दी जल्दी note करिए, कर लिया note, revenue को, तो एक और point discuss करेंगे, अभी revenue कराना, अपने note, revenue के बाद देखो, एक और point discuss और ज्यादा clear होगा, जब तक यह अच्छे से समझ नहीं आयता, इसको छोड़ना नहीं है, revenue के बाद, अगले point की अगर मैं discuss करूँ तो income, income, इन दोनों में फरक क्या है revenue और income में, income का मतलब क्या होता है, बताओ, सर, income का मतलब भी तो वही है, interest अगर receive कर रहे हैं तो income है, अच्छा, कमीशन receive कर रहे हैं तो income है, हाँ, अब इस दोनों में फरक देखो, एक example बताता हूँ, मोहलाल ने, चलो आपने इतने request करी, नाम बदल दिया मैंने, मोहलाल कर दिया, एक मालिक है, इसका दुकान, ये जोबड़ी नहीं है, इसका business है, किसी की business का मजाक नहीं उड़ाते, इसका दुकान, बिजनसमेन है, इसकी income देखो कैसे नकालेंगे, इसने sales किया, इसने sales किया, अरे क्या लिख दिया, मैंने, क्या हो गया है मेरे मारकर को, सही से चल नहीं रहा, sales किया है, sales किया है, इसने मोहन को, मोहन तो खुदी है भाई, सोहन को, 2000 रुपए का, इसने commission receive किया, 3000 रुपए, तो जो ये 5000 रुपए है, इसको बोलेंगे revenue, इसके बाद इसके खर्चे है, rent दिया है, rent paid किया है, 1000 रुपए का, इसके बाद इसके खर्चे है, salary दिया है, 2000 रुपए, टोटल खर्चे कितने हो गए, 3000, 3000, तो अगर मैं इस 5000 में से 3000 को minus कर दूँ, तो बचे कितने 2000, इसको income कहेंगे हम, ये हमारा income है, income, तो अब क्या difference थोड़ा clear हुआ, revenue का मतलब जो आ गया सो revenue है, लेकिन income का मतलब होता है, उसमें से खर्चे भी minus करने के बाद, जो बच जाता है, उसको क्या बोलते हैं, हम income ब एक बार income की definition बढ़े देता हूँ मैं, अभी बहुत confusion है, अभी और भी आगे चलेंगे, income की definition देखिएगा आप notes में, कहता है, income is the profit earned during a year, income वो है, जो profit कमाया जाता है, during a year, in other word, difference between revenue and expense, जो revenue और expense का बीच का जो अंतर होता है, difference होता है, is termed income, it is a broader term, then the terms profit include profit from activity other than operating activity, for example, goods costing, हमने एक समान 15,000 का बेच दिया, 12,000 में, तो 15,000 रुपे का मेरा expense था, और बेचा मैंने, sorry, 21,000 का बेच दिया, 15,000 रुपे का मैंने कितने का बेचा, 21,000 का, तो 15,000 का हमारा expense था, 21,000 का बेच दिया, तो 6,000 रुपे का मा लिए, तो जो 21,000 का बेचा है, तो 21,000 को revenue बोलेगे, और जो 6,000 कमाया है, उसको क्या बोलेगे, income, तो समझ मैं income का मतलब क्या होता है, income का मतलब एक तरीके से profit ही है, तो चलिए, फटा फट से एक बार, आप revenue तो भी देखा, income को note करिए, फटा फट, income को, example लिखते जाना है, कभी भूलोगी नहीं, income note करिए आप, कर लिए note income, चल लिए, इसके बाद आगे चलते हैं, ये चला गया income का definition, खता, income के बाद करते हैं, क्या करें income के बाद, profit, सर ये एक ही जैसे word है ये, हम तो सब को एक ही बात बोलते थे life में, नहीं, फरक है profit में, profit का मतलब क्या होता है, देखो, अगर business की में बात करूँ, तो अब profit में मुझे समझना पड़ेगा, कि profit क्या होता है, हमारे business के अंदर कुछ खर्चे होते हैं, जो business से related है, और कुछ खर्चे हैं, जो business से related नहीं है, कुछ income है, जो कि business से related है, और कुछ income है, जो business से related नहीं है तो मैं profit की बात करूँ मेरा काम book store है अब नया business start कर लिए मैंने मेरा book store है और ये रहा मैं अनुज और ये मैं हूँ book store book store में हुआ क्या बताना ये मेरे business का income है या business से अलावा उपरी कमाई है बोलते है ना जैसे मानलों कोई काम करता है government के अंदर और जॉण जॉब करता है जॉब करने के बादowo जो salary सेलरी new करना एंकम व tyre और ऊपर से कहीं एधर उदर से रिस्वत रिस्वत ले कि commission commission कमा लिया तो वो उपरी कमाई बोलते हैं ना सुना होगा आप सबने नहीं करना इमांदार बनना है एकदम इमांदारी में बहुत ताकत है मन की बहुत तसली होती है इसके अंदर खुद के अंदर आपकी बहुत जादर respect होती है दूसरे से क्या मतलब अगर हम खुद की respect करते हैं वही बहुत बड़ी बात है book के अंदर book की दुकान है अनुच की मेरे खुद की दुकान है अब बताना मैंने old cooler बेचा old cooler बेच दीया क्या ये मेरा क्या old cooler एक पुराना cooler पड़ा था तूटा फूटा क्या ये मेरा business का income है क्या business related काम है मेरा काम पुराना cooler बेचना है नहीं सर ये business income नहीं है मैं ने मकान का किराया या फिर मुझे interest मिला है interest receive हुआ है interest receive क्या मेरे business का income है ये मेरा business का income तो मैं बताओ बेटे बताओ मैं student तो business का income क्या होता है business का income मेरा सिर्फ और सिर्फ होता है sales sales सर cooler भी तो बेचाई है क्यों पागल बना रहे हो बच्चे sales गुसा मत हो sales का मतलब क्या sales का मतलब business का sale business का sale जिस चीज़ का काम करते है बुक वाले कहें तो इसका sale क्या होगा register pen pencil यह सारी चीज़े सबजी वाले के लिए सबजी सेल होगा पर्चुन की दुखाने वालों के लिए दाल चावा लाटा तो electrician के लिए AC fridge तो यह sale, sale की definition भूल गए इतनी चल्दी, sale goods तो यह business का इसका काम नहीं है यह उपरी कमाई है तो इसके बाद मैं खर्चे की भी बात करता हूँ एक तो मान लो मेरा loss by theft हो गया loss by theft चोरी हो गया मेरे समाग दुखान से तो क्या यह मेरे business का खर्चा है यह मेरी लापरवाई, business का खर्चा नहीं है, business का खर्चा क्या होगा सर? business का खर्चा हमारा होगा जैसे की बिजली का बिल, पानी का बिल, मकान का किराया, worker का salary और stationary का खर्चा, यह सब business का खर्चा है म और बताएं हमें बिजनस का खर्चा क्या नहीं है और मैं बताता हूं इंटरस्ट पेड क्या मेरा काम ब्याज देना है इंटरस्ट पेड करना क्या मेरा काम है बिजनस से रिलेटिड खर्चा है नहीं सर यह बिजनस का खर्चा नहीं है तो बच्चे जो मैं यहां पर लिखने जा रहा हूँ यह जो मैंने बताया दो यह दोनों income था income था और जो यह दोनों बताया यह क्या है हमारा expense है तो income और expense है तो income का मतलब होता है हमारा यह जो income है आपने बोला सर यह business का income नहीं है अलग income है तो मैं इसको income साधारान income नहीं बोलूँगा, इसको बोलूँगा, non operating income, non operating income, operating income, अच्छा, तो इसे क्या बोलेंगे, ये खर्चा क्या business का है, नहीं, इसको बोलेंगे, non operating expense, non operating expense, business के अलाबा खर्चा, तो जो profit निकाला जाता है, profit का formula अगर लिखू मैं, तो operating income, operating income, minus में operating profit, सर ये तो खर्चे income को minus, income में भी देखाता हमने, बिल्कुल सही, लेकिन इसके अंदर दोनों mix था, चलो example, आप मुझे बताना, देखो, sales, 5000, interest receive, एक example लेते हैं, दूद का दूद, पानी का बानी, interest receive, 2000, ठीक है बच्चे, salary paid किया, salary income नहीं होता, मालिक बनो, नोगर नहीं बनना, salary, 200 रुपे, मेरा loss white theft है, 200 रुपे, आपको यहाँ find करना है revenue, आपको यहाँ find करना है income, आपको यहाँ find करना है profit, तीनों चीज़े find करना है, चलिए, revenue जो receive करेंगे कुछ भी हो, हमने अभी देखा था, जहें commission हो कुछ भी, तो revenue दो चीज़े receive करी है, तो revenue बोलोगे sir, revenue 7000 है, 5000 प्लस 2000, sir income तो खर्चे को minus करते हैं, बिल्कुल सही, 7000 में से सारे खर्चे माइनस कर दो 700 रुपे, तो यह आएगा हमारा, 40, sorry, 6300 रुपे, sir profit क्या है, अब operating चेक करो, क्या sale हमारा operating है बिल्कुल, sale operating का part है, interest receive नहीं sir, salary operating खर्चा है बिल्कुल, loss by theft नहीं sir, तो इसका इन दोनों से related है, तो profit होगा हमारा 5000, minus में 500, तो profit अगर पूछा जाए, तो profit क्या होगा हमारा 4500, और मजे की बात बताओं, तो profit को दो हिस्से में बाड़ दिया जाता है, हम आगे देखेंगे, एक gross profit के नाम से, gross profit और एक net profit, क्या होता है, नहीं होता है, मैं इसके बारे में समझाओंगा, आगे चलेंगे इसके उपर discussion, तीनों में difference पता चला, revenue, income, profit, हाँ sir, ये तो हमें आज पता चला, नहीं तो तीनों को एक ही समझते थे, चलिए, profit का definition देखते हैं, profit mean income earned by the business from operating activity, the activity carried out by enterprises, business to earn profit, and profit further divided into the gross profit and net profit, simple है, operating activity, operating activity क्या है, अगर मेरा stationary का काम है, मकान का किराया, वरकर का salary, चाहे पानी का खर्चा, यानि बिजनस के अंदर जो खर्चा होता है, उसे operating activity बोला जाता है, और ऐसे खर्चे जो कि अचानक से हो गए, मान लोग कमेटी वाले आ गया रहे यार, मेरा सारा store store तोड़के चला गया यार, जंजट हो गया यार, जंजट हो गया, बड़ी दिक्कत हो गया, तो यह operating income थोड़ी है, यह non operating income है, जो कभी-कभी हो जाता है, आग लग गया भई यार, शिट दुकान में आग लग गया, अब क्या करें, इतना नुकसान हो गया, इतना खर्चा हो गया, तो यह business का खर्चा थोड़ी है, यह non operating income है, clear, तो यह चलिए, अब इसको एक बार note करिए, फिर हम चलेंगे, एक और इसी से related definition करेंगे, आज आपको profit में master बना दूआ, एक और definition करेंगे, चलिए, फटा फट से note करिए, note करिए आप, पली अवा जाए, झ झालेंगे, तो यह बंद करिए, चलिए, जश खब अद एक बारा note करिएMusicिए, भ hello Russell, कर लिया नोट चलिए इसे ही रेस कर देते हैं अगले पॉइंट पे चलते हैं सर बहुत मजा रहा है आज तो एक और डेफिनेशन करा दो मुझे चलो आपको मजा रहे हैं एक और डेफिनेशन कराते हैं फिर एक और डेफिनेशन गेन गेन सर गेन गेन का मतलब भी क्या होता है इसका मतलब भी आपका होता है आए और इसका मतलब भी आप आए मानलो प्राफिट ही मानलो इसका मतलब तो सर गेन फिर से प्राफिट हाँ देखो एक तो प्राफिट था बिजनस के सेल से और एक्सपेंस से जो माइनस करके हमने पैसे कमाया था उसको तो हमने प्राफिट बोला था लेकिन गेन क्या होता है जब कभी भी ऐसे प्राफिट कमाओ जो कि अचानक से हो जाए एक दब बिजनस का नहीं है वो जो मैं नोन उपरे तो नहीं है, अपने दुकान का मसींटरी बेच दिया है, मैंने पुराना स्क्रैप, तो वहां से जो प्रॉफिट कमाया, वो बिजनस का तो नहीं है, उस प्रॉफिट को बोलेंगे गेन, सेल्स करने के बाद जो हमने पैसे कमाया, वो तो बिजनस का है, तो उसको बोलेंगे हम profit. तो यहाँ पे gain और profit की बात कर रहे हैं. ठीक है ना? gain की बात करता हूँ. example लेते हैं. फिर से मैंने क्या करा? राम ने क्या करा? कुछ points मैं बताता हूँ. sale किया इसने. sales of goods. goods बेचे इसने. कितने का? 2000 का. इसने क्या करा? profit कमाया. profit या इसने. सही ठीक है. profit on sale of fix fix नहीं लिखते हैं. सिर्फ asset लिखते हैं अभी. assets. 1000 रुपे. इसका salary दिया इसने. salary दिया 2000 रुपे. बहुत ज़्यादा दे दिया. 500 रुपे करो. कम करो. salary महगा ही ज़्यादा हुई. salary के बाद इसका loss by theft है. loss by theft. loss by theft है अब का. 100 रुपे का. interest receive किया इसने. interest receive किया. interest receive कितने का? 500 रुपे का. यह सारा काम इसने किया. अब हमें यहाँ पे निकालके दिखाना है क्या किया चारों चीज़े हैं. सबसे पहले आप बताओ revenue. revenue के असर. जितना पैसा receive होगा सब revenue है. sales, revenue. profit यह भी आया. revenue. इसके बाद हमारा profit के बाद revenue में. नहीं यह पैसा receive नहीं किया. profit इसको नहीं लेंगे. revenue जितना कमाया. इसके बाद क्या आया? interest. यह तो profit net है. जितना पैसा सिर्फ आया. profit में पैसा थोड़ी आता है. profit में कभी पैसा आता है. क्या आपने मसेंटी 10,000 का 12,000 में बेचा. तो क्या 2,000 रुपे पैसा आएगा? नहीं आएगा. इसके बाद बस दो चीजे. revenue के बाद करोगे. तो revenue मैं बोलूँगा, सर, 2000 प्लस में 500 रुपे. यानि revenue है 25,000 रुपे. किसी को doubt? सर, नहीं doubt. ये तो पहले ही पता था. income. income. income बात करते हैं. 2000, अब ये भी जुड़ेगा income में. 2000, 13,000. income का तो पाठ है ही है. 3000 और 500. तो 3500. 3500 रुपे टोटल रिसीव हैं. खर्चा कितना हुआ? माइनस करिये. 500 और 1600. माइनस 600. तो income क्या हो गया? 2900, हाँ जी. profit. profit का definition क्या था? business related. तो profit की मैं बात करूँ, operating की. तो sale, बिल्कुल ठीक. 2000, operating profit है. खर्चा सर्फ ये है. 500 रुपे है. 500 रुपे है. तो कितने का आएगा? 1500 रुपे का. अच्छा. अब चलिए आगे. profit के बाद. gain. gain क्या है? सर, gain. gain तो सरफ हमारा 1000 है. तो समझ में आएँ, अब difference आपको तीनों में. तीनों में देखो, answer अलग-अलग है, एक example के अंदर. तो gain होता है, जब हम profit कमाते हैं, किसी fixed assets को बेचने के बाद. या कोट में कोई case वगएरा चल रहा है, उस कोट के case को जीच जाते हैं, उसको gain बोलते हैं. अगर मान लो आपके पास बहुत सारा पैसा हो गया, बहुत सारा पैसा हो गया, कुछ points पूछना चाहता हूँ. बहुत सारा पैसा हो गया, तो mainly आपके pocket में कौन से पैसा रहेगा, इस दो पैसे की बात होगा. इस पैसे को अगर रखना है न, तो यहां से profit से निकाल के कहीं और रख दोगे, जैसे bank से निकाल के कहीं और रख दोगे, इस पैसे को अगर रखना है, तो इसको रखेंगे हम general general reserve में General Reserve में General Reserve में इद लेखिन यह पैसा साधारण पैसा नहीं है यह कभी-कभी होने वाला income है एकदम से income नहीं होता profit on sale of fixed assets निजए हर वार बार थोड़ी लेकिन यह तौ तो हर बार ही होगा इसको रहेंगे हम कहां पे general reserve में और इस वाले profit को कहाँ पर रखेंगे, इस वाले profit को रखेंगे हम capital reserve में, capital reserve में, के समझ में आई बात आपको, इस वाले profit को रखा जाएगा capital reserve में, तो general reserve और capital reserve, इसका भी हमें अगर difference पूछा जाएगा, करेंगे हमागे, चिंदा मत करो, तो जनल रिजर्व में कौन सा प्राफिट रखा जाता है जो बिजनस से इंकम कमाये जाता है उस फाइदे को जनल रिजर्व में रखा जाता है और जो कभी कभी इंकम कमाये जाता है उसको कहा रखा जाता है कैपिटल रिजर्व में general reserve कहां use कर सकते हैं आपके इच्छा है बेटे कहीं भी use करो बच्चे और capital reserve कहां use कर सकते है capital reserve government से permission लेने के बाद ही use किया जा सकता है या हमें loss हो जाता ना तो हमारे पास reserve पड़ा होता तो इस reserve मेंसे हम loss को क्या करते हैं minus कर देते हैं तो अब देखो तीनो चारो point एक जैसे है इसलिए मैंने एक साथ करने की कोशिस करी एक बार फटा फट से gain की भी definition पढ़ ले क्या लिखा है gain की definition बस दो line का definition है बच्चे कहता है तो इस तरीके के income को क्या बोलते हैं gain बोलते हैं कि ये incidental होता है fix assets को बेचने के बाद या court में case जीतने के बाद अब फटा फट से note करें एक इस example को इसके बाद और हम अब देखेंगे loss को जल्दी से note करें फटा फट फिर loss की चर्चा करेंगे कर लिया note चलिए जिसने थोड़ा मैं जल्दी मिटा रहा हूं इसे जिसने नोट नहीं किया वो वीडियो के अंदर उसको pause करके note करिए ठीक है इसको note करिए चलिए बचे मिटा दू हाँ सर इसे मिटा दू कुछ और नहीं बाते बताओ आज तो बहुत सारी नहीं नहीं बाते बता चल रही है और इसको सीखने में मज़ा भी आ रहा है in fact मैं बात करो commerce के भी जो student है उनको भी कई वार ये difference नहीं पतना होता ये सबको एक ही चीज मानके कर देते है छोटी छोटी लेकिन आपके exam में MCQ जो होता है न बड़ा ही खतर खतरना question होता है सारे option ऐसे ही दे दिये जाएंगे बोला जाएगा net profit is the part of सारे income दे दिये जाएगा तो आपको ढूड़ना है net profit यानि profit का part कुण सा होगा सिर्फ operating income से जो कमाये जाए चलिए अगले point देखते है loss loss में ज़्यादा कुछ नहीं है loss का मतलब क्या होता है honey loss loss क्या होगा मान लेते हैं मेरा sales मेरा sales 10,000 है और मैंने worker को salary paid कर दिया salary paid कर दिया दो हजार का और मेरा मकान का किराया चले गया 8,500 का चलिए calculate करते है loss is equal to formula लिख देता हूँ आपका खर्चा ज़्यादा होगा तो loss कब होगा जब expense ज़्यादा होगा expense minus में income expense minus में income या expense minus में आपका revenue बोल दो यहाँ income कर देता हूँ receive कर दो income कर दो confuse मत हो ना बस अब income जो कम आया है तो यहाँ पर आएगा expense 10,500 income कितनी हुई मेरी revenue कर देता हूँ ठीक है लो बेटे revenue आपने तो सीखी लिया revenue चलो ठीक है तो 500 रुपए का आपका minus में balance है तो loss है कई बार आप ध्यान रखना अगर मैं लिखता हूँ न बुक में लिखा देखो 500 रुपए का profit और ऐसे bracket में डाल दे तो इसका मतलब profit भले ही लिखा है लेकिन ये profit नहीं है ये loss है इस मत का ध्यान रखना आपने ठीक है चलिए तो loss का definition को इतना major नहीं था simple था कि जब खर्चे हमारे ज़्यादा हो जाए किस से income से तो उसको क्या बोलते हैं हम loss बोलते हैं चलिए loss का definition देखते हैं आपके इसमें loss का definition कहता है the term convey two different meaning दो अलग-अलग meaning है first convey the result of business for a period total expense exceed जो total खर्चा है वो exceed हो जाए यानि total खर्चा वो exceed हो जाए the total revenue total revenue से for example revenue आपका 1 lakh है और expense 21 तो loss 20,000 कितना आसान आंसर था ये भी कोई बताने वाली बात थी मेरा मन किया मैंने बता दिया आज तो बस मैं आपका वक्त बरबाद कर रहा हूं कोई बात नहीं आज आपका time खराब करूँ है इसको एक बार note कर गया ठीक है इसके बाद बड़ा ही इंटरस्टिंग पॉइंट करेंगे है नोट कर ये जल्दी जल्दी अ अ हुआ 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 कर ली अनोट हुआ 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 कि चलिए अब बड़ा ही इंट्रस्टिंग पॉइंट करेंगे मैंने कहा कि आज आपको कुछ नहीं करना आज बस मेरा मन कर रहा है कि मैं आपको कुछ नहीं नहीं बाते बताओं बोर नहीं हो चलो हम बात करेंगे डिस्काउंट की हम बात करेंगे डिस्काउंट की सर यह डिस्काउंट भी बताने वाली बात है कि डिस्काउंट हम जहां देखते हैं वहां खुद ही पहुंच जाते हैं आप क्या बताओगे डिस्काउंट क्या होता है अच्छा फिर भी मेरा मन कर रहा है एक बार मैं बता देता हूँ डिसकाउंट को बिजनस के अंदर दो कैटेगरी में बाटा जाता है एक होता है ट्रेड डिसकाउंट ट्रेड डिसकाउंट हाँ सर ट्रेड डिसकाउंट तो कुछ नया नाम सुना है एक होता है cash discount cash discount सर छोड़ो ना क्या बाते कर रहे हैं trade discount cash discount चलो बाते करते हैं कुछ आज कल क्रोना वाइरस बहुत फैल गया इसके बारे में कुछ बताओ कैसे चल रहे हैं अरे बनालाई को इसको छोड़ो discount की बात करते हैं trade discount cash discount छोड़ो सर trade discount चलो बस एक बार मैं आपको थोड़ा सा बता दिता हूँ फिर छोड़ दूँगा फिर कोई दिक्कत में है डिशकांट को हिंदी में बट्टा बोलते हैं ठीक है ट्रेड वेपार डिसकांट कैसे अच्छ डिसकांट समझना अब trade discount का पहले मैं example दूँगा trade discount होता है buy get buy get get buy one buy one get five free sir ऐसा तो नहीं देखा बिटे मैंने देखा है बच्चे मैंने देखा है ऐसा होता है अच्छा मैंने तो ऐसा भी देखा है buy one get 10 free ऐसा offer sir मुझे बता दो कहा मिलता है मैं ले लूँ आभी पहले देखो इसके बाद और 50% red से लिखा होता है off हाँ sir ये भी देखा है इसमें क्या नई बात है और देखो up to up to 20% off बिल्कुल sir ये भी देखा है और flat flat 60% off sir ऐसा भी देखा है क्या time खराब कर ले हो अब देखो अब time खराब ने करूँ अब काम की बात है बिल्कुल धिहान से समझ रहा है आपके एक्जाम में कुछ चनाने वाला है ये डिसकाउंट जो है buy one get five free इसको मैंने सही से research किया तो मैंने क्या पाया मैं गया एक shirt पे और ये मुझे आपका जो डिसकाउंट मिला है यहाँ पे पास में ही मदभन चौक है पितम पूरा मेट्रो शेशन वहाँ पैसे बहुत सारे showroom है कुछ केंटा बिल का है कुछ अलग-अलग company के showroom है वहाँ पे मैंने देखा औरेंज बगएरा का था showroom था मैं वहाँ गया और मैंने बोला भाई साब यह shirt कितने की है उसने बोला offer लगा था मैंने बोला कि shirt जो है आप पांच एक लो और पांच free पाओ मैंने बोला total छे सच में या फिर आप customer को पागल बना रहे हैं उसने बोला सच में भाई साब आप लो और मैं देता हूं five free ऐसे क्या बात कर रहे हैं मैं दूंगा जरूर. हम चार-पांच दोस्तें. पांच दोस्तें। मैंने बहुला, चलिर यहार ले लेते हैं. दो शट मैं लेखा. मैं ने बहुला कि भी, शट दिखाओ। उसने एक शट दिखाया. और शट का दिखाया. मैंने बहुला, भी है, अच्छा. ने को उसने बोले श्रेती हिजार रुपे यृश को हैं मैंने बोले कि सब्छा आप तीन हजार रुपे के सब्सूराइब मैंने बोला भाइज की टाइम पर कुछ बहुष भी कि कहके बेच देते च्चा बाई मैंने बुला चाहिए नहीं चाहिए शोरूम से निकला निकलने के बाद थोड़ी दिर बैठा मैं बैठने के बाद मेरे माइन में वही चल रही थी क्या बाते चल रही थी एक के साथ पाँच फरी मैं भूलने की बड़ी कोसिस कर रहा हूँ कि क्या था वो लेकिन माइन में बार बार आ रहा है एक के साथ पांच फरी एक के साथ पांच फरी घर भी चला गया घर पे भी मैंने सबसे बाते करी सबसे डिसकस करा रहा है एक दुकान में ऐसा था पागल बना रहे हैं लेकिन फिर एक दिन फिर चला गया मैं अगले दिन गया अगले दिन ले लेते हैं यार शर्ट क्या दिक्कत है पांच के फ्री तो मिली रहा है तो छे शर्ट आगे तीन हजार में तो कितने कितने का पड़ा उसने बुला पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पा कॉनट प्लेस में देखा ये शर्ट एक नॉर्मल शॉप की पर 500 500 सेल 500 करके बीच रहा था मैंने देखा रहे यार यहां तो 500 का मिल रहा है फिर भी मैंने अपने मन को मना आरे हम ठके थोड़ी गए हैं हमने तो क्या करा है 500 का ही खरीदा है छे मिले हैं यह चीज है लेकिन अब आप एक चीज बताओ इस दुकानदार ने ट्रेट डिसकाउंट जो दिया क्या इस दुकानदार का कोई नुकसान हुआ क्या सर नुकसान नहीं सर कोई नुकसान नहीं हुआ जब 500 रुपे का दूसरा वेक्ति यही चीज बेच रहा है और यही चीज यह 3,000 में अगर आपको 6 पीसिस दे रहा है तो यह भी तो 500 का ही बेच रहा है देखो तो इसका कोई नुकसान नहीं हुआ तो सर यह डिसकाउंट कहां गया फिर दुकानदार जब डिसकाउंट देता है तो नुकसान होता है यही तो समझाना है सारे डिसकाउंट देने पर नुकसान नहीं होता ट्रेट डिसकाउंट जो दिया जाता है वो सरिफ कस्टोमर को अपने साइड एक्ट्रेक्ट करने के लिए दिया जाता है या कोई खराब डिसकाउंट होता है कोई मैंने डिसकाउंट बोला कोई खराब से सेल आउट करने के लिए जो डिसकाउंट दिया जाता है उसको बोलते हैं हम ट्रेड डिसकाउंट जैसे फिफ्टी परसेंट आफ फिफ्टी परसेंट आफ और यह फिफ्टी परसेंट आफ यह देखते हैं एक बार और देखने के बाद मन बन गया मन बन गया तो लेही लेत जाते हो यह फ्लैट 60% बाइट टू थर्ड हंडेड रुपीस का यह सारी स्टेटेजी है तो यह डिसकाउंट जो होता है वह बिजनस के लिए कुछ नहीं करता सिर्फ और सिर्फ सेल बढ़ाने का काम करता है तो इसलिए यह डिसकाउंट बिजनस में कहां लिखेंगे बिजनस में इसका रिकॉर्ड होता है नहीं होता तो बच्चे इसका नो रिकॉर्ड इसका रिकॉर्ड होता ही नहीं है इसको लिखा ही नहीं जाता नो एंट्री विल बी डन इन दा बिजनस अच्छा तो क्या करें इसका तो यह हमारा क्या होता है ट्रेड डिसकाउंट ना तो बिज बिजनस में कभी भी इसकी entry नहीं करेंगे बस जब बनाएंगे तो बिल में से माइनस करके दिखा देंगे लेकिन बिजनस में कभी भी sale purchase कहीं भी entry नहीं किया जाएगा अच्छा ये था ट्रेड डिस्काउंट हाँ जी तो सर कैज डिस्काउंट क्या होता है समझते हैं कैज डिस्काउंट को माल लो मोहनलाल मोहनलाल लाल मोहनलाल एक बिजनसमेन है और इसने ये जो मोहनलाल है बहुत गुस्से वाला अदमी है बिजनसमेन मुहनलाल एक दम लाल बना दिया मैंने तो इसको मुहनलाल ने क्या करा मुहनलाल ने मुहनलाल ने क्या करा एक गुट सोल्ड कर दिया गुट सोल्ड किया और इससे भारी गलती हो गई इसने क्या करा दीपक को समान बेज दिया दीपक दीपक को समान बेच जब इसने दीपक को समान बेच तो दीपक को समान बेचने के बाद हुआ क्या दीपक को समान बेच दिया इसने किसने समान बेच दिपक को मोहन लाल ले जब मोहन लाल ने दीपक को समान बेच तो समान बेचने के बाद केतने का समान बेच तर बार बार क् पचास हजार का समान बेचा, अगर इसने पचास हजार का समान बेच दिया, और दीपक को उधार बेच दिया, गलती तो यही है, उधार बेचा, दीपक से बोला भाई मेरे पैसे दो, मोहनलाल बोलता है किस बात के पैसे देने है, मोहनलाल ने दीपक से बोला मेरे पैसे दो, म मोहनलाल ने क्या करा इसको समान बीचा है 5000 का तो यह मांगेगा लेकिन दीपक के मन में हो सकता है कि अभी पैसे ना हो या इसके मन में कुछ चल रहा हूँ दीपक ने टाल बटोल करके बोला कि मोहनलाल बात ऐसी है कि अभी मेरे पास पैसे नहीं है प्लीज मुझे थोड़ा तो इनसान इनसान के काम आता है लो दो मेने बात दे देना दो मेने बीच गए दीपक को फोन किया दीपक ने फोन उठाना बंद कर दिया एक दिन मोहनलाल के पास मिल गया दीपक और दीपक को मोहनलाल ने बोला भाई मेरे पैसे दो दीपक कहता है यार पैसे प्लीज मेरे घर पर मम्मी बिमार है ये है वो है और फिर मैं भी पैसे नहीं देपा हूँ थोड़ा टाइम और दो इसने बोला चलो यार वन मंथ बाद दे देना लेकिन ध्यान रखना एक मैने बाद आप जरूर दे देना मुझे भी जरूरत है भी पैसे के दिपक ने बोला पक्का 101% मैं को दूंगा आप चिंता क्यों कर रहे हैं ठीक है एक मेना भी बीतिया दिपक ने अपना सिंब बदल दिया दिपक उस रास्ते से जाना छोड़ दिया कहीं और से जाता है मुहन लाल को बहुत गुस्ता आया वैसे इस गुस्से वाला इससार है यह दिपक लाल के घर पे गया उसने बोला रे दीपक बहार आओ कहां हो उसने बोला उसकी वाइफ ने कि दीपक तो है नी जी दीपक तो बहार गए है तो अच्छा दीपक से इसने मांगे पैसे मुहनलाल ने गुस्से में बोला भाई दीपक को बोल देना पैसे दे दे ये नहीं तो अच्छा नहीं होगा, मैंने तो अपना समझ के उधार दिया था, अपना समझ के सारा इतना टाइम दिया था, उसना बोला ठीक है जी मैं बोल दू कि, चलिये जी, चला गया गुस्से में, इसके बाद दीपक, तो घर में ही था, उसकी वाइफ ने बोला, उसना जब इतना बोला कि कैसे पैसे को रिकावर करें नहीं करें मोहनलाल को एक आईडिया आया यह दीपक के पास जाता है बोलता है भाई दीपक अब बहार आ जाओ पैसे मांगने नहीं आया हूँ वह फाइनल सेटिल्मेंट करूँगा दीपक आपसे लेने 50,000 है बोला हाँ भाई देने हैं 50,000 छोड़ो आप 40,000 में अपना खता बंद करो अगर आपने 11 दिन दिये तो मैं 70,000 रुपर लूँगा आपसे दीपक डर गया क्यों डर गया दीपक क्या यार 10 दिन के अंदर दूँगा तो 40 और 10 दिन के बाद दूँगा तो 70 वोला हाँ मैं ब्याज लूँगा अब देख लो क्या करना है तो अब मुझे एक जवाब देना क्या दीपक इसको 10 दिन के अंदर पैसे देने की कोसिस करेगा या नहीं करेगा सर बिलकुल ये 10 दिन के अंदर पैसे देने की कोसिस करेगा तो ये दीपक इसको क्या करेगा पैसे दे देगा मोहनलाल के पास कित चास अजार, मिले कितने चालिस, तो डिसकाउंट एक तरीके से इसके लिए क्या होगा नुकसान, यानि ये खर्चा है, ये एक्सपेंस है, तो इसे हम बुक्स ओफ अकाउंट में दिखाएंगे, बुक्स ओफ अकाउंट का मतलब, जिससे मैंने बहुत नो रिकॉर्ड करना, तो बुक्स ओफ अकाउंट में नहीं दिखाएंगे, और इसको बुक्स ओफ अकाउंट में दिखाएंगे, बुक्स ओफ अकाउंट में इसको दिखाया जाएगा, ठीक है, क्लियर है, बुक्स ओफ अकाउंट में दिखाया जाएगा, सर यही तो फरक है, अगर मैं आपसे ब तो trade discount एक fixed percentage होता है, यह catalog price पे दिया जाता है और हर customer के लिए समान होता है, cash discount एक percentage नहीं होता, वो पैसे को जल्दी recover करने के लिए दिया जाता है, जिसको बोलते है prompt payment, जल्दी recover करने को क्या word लगते है, prompt payment, जल्दी recover करने के लिए पैसे को दिया जाए, तो उसे बोलते है हम cash discount और बताईए सर, इसे books of account में record नहीं करते हैं, और बताईए सर, ये आपका कोई ऐसा नहीं है, कि कितना percentage होगा नहीं होगा, ये business के लिए एक expense माना जाता है, और ये business के लिए no expense, no income माना जाता है, बस, समझ में आया, हाँ सर, इतनी सी बात थी और आपने इतना time हमारा खराब क कर लिए, क्या करूँ, आज मैंने बूला, मैं आज आपका सारा time खराब करूँगा, बस आपको देखते जाना है, तो trade discount, चलिए, पढ़ते हैं, discount को अगर देखें, तो क्या कहता है, discount is rebate, और इसको rebate भी बोलते हैं, धियान रखना, discount को न हम rebate भी बोलते हैं, rebate और allowances given by seller to buyer, it's two type, दो type का होता है, trade discount and cash discount, trade discount की definition देखते हैं, when discount is allowed by a seller to its customer, जब discount दिया जाएगा, seller के दवारा उसके customer को, तो at a fixed percentage on a catalog price, catalog price क्या होता है, जो menu देखते हो न, जो menu में price होता है, उसको बोलते हैं, catalog price, of goods, it is called trade discount, इसको trade discount, discount बोलेंगे, it is not record in the books of account, इसे books of account में record नहीं किया जाएगा, यही तो सारी पता है, मैंने आपको बात, it is deduct in invoice cash memo, इसे deduct minus कर दिया जाता है, किससे cash memo से minus कर दिया जाता है, itself from gross value of goods, goods के value में से minus जरूर करते हैं, लेकिन हम दिखाते नहीं हैं, books of account में, cash discount, when discount is allowed to our customer for making prompt payment, it is called cash discount, for example, if seller allowed 2% discount for a payment within a week, जब seller 2% payment देनी के लिए बात करे कब, within a week, it will be called discount, it is always record in the books of account, समझ में आया, हाँ सर, समझ में आ गया, difference देखिए, difference भी दे रखा हैं, उसे भी पढ़ लेते हैं, it is allowed a certain quantity is purchased, जब कुछ quantity purchase करोगे तभी मिलेगा, जैसे 3 खरीद होगे, तभी 2 free मिलेगे, otherwise नहीं मिलेगा, it is allowed for payment is made within a certain time, ये तब मिलेगा, जब आप payment कर दो, उस time period के दोरा, it is allowed increase the sale, ये इस क्यों होता है, इसे sales क्या होता है, बढ़ जाता है, it is allowed get prompt payment from customer, ये customer से जल्दी पैसे लेने के लिए होता है, it is deduct from invoice, और it is not deduct from invoice, cash discount कभी भी customer से deduct नहीं किया जाता, इसलिए आप कई बार जाओगे, तो payment कई बार आप cash में बोलोगे न, जी cash में खरी देंगे, तो आपको थोड़ा और discount दे दिया जाता है, cash discount, चलिए, अब आप इसको note करिए, इसके बाद और भी बहुत ही अच्छे- जाना है, करते जाना है, करते जाना है, तो बहुत सारे definition है भी, चलिए, note करिए आप इसको discount, ठीक है, फटा फट, जल्दी जल्दी note करिए, अपने language में note करिए, अपने own meaning में note करिए इसको,